जय हिंद। मार्केट में क्या भूचाल आया हुआ है भाई साहब, टक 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 बैक टू बैक मार्केट अच्छा खासा गिरावट गया। उसका मेजर रीजन क्या रहा? मेजर रीजन ये रहा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी कि सीपीआई का जो डेटा आया, इन्फ्लेशन का डेटा जो आया वो ऊपर की तरफ आया। अब ऊपर की तरफ तो आना लाजमी था भैया, दिवाली है, लोग शॉपिंग करेंगे, फेस्टिवल है, धनतेरस है, तो ऊपर तो आना ही था, जिसकी वजह से अब लोगों को यह लग रहा है कि दिसंबर वाली मीट में हो सकता है आरबीआई रेट कट नहीं करे इन्फ्लेशन को डेटा देखते हुए, जिसकी वजह से मार्केट को एक रीजन मिल गया, सेंटीमेंट्स वगैरह हर्ट हो गया और मार्केट नीचे की तरफ आ गया। इस बीच में हमने ऑलरेडी वार्निंग दी थी जब मैंने हेड एंड शोल्डर पैटर्न्स की वीडियो भी डाली थी, ट्विटर पे भी डाला था कि भाई हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है, बार बार अटेम्प्ट हो रहा है चौबीस सात सौ को ब्रेक करने का, और वो फाइनली वहां से ब्रेक हो गया, तो ऑलमोस्ट वहां से बारह सौ पॉइंट के आसपास गिर गया। बट अब इस बीच में मिड कैप स्मॉल कैप में ज्यादा गिरावट आई क्योंकि उनके बीटा थोड़ा सा हाई होता है। आज हम करने वाले हैं Nifty, bank Nifty, mid cap, small cap, चारों इंडेक्स के एनालिसिस करेंगे कि अब जाके मार्केट कहां तक जा सकता है, क्या मार्केट बीस हजार की रेंज में भी आने वाला है या बैंक Nifty हो सकता है पैंतालीस हजार की रेंज में भी आ जाए, क्या होगा क्या नहीं होगा, ये सब आज के वीडियो में देखने वाले हैं। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. आज के वीडियो में हम लोग इंडेक्स के एनालिसिस तो करेंगे ही करेंगे, प्लस मैं आज आपको एक और चीज सिखाऊंगा जहां से आप स्टॉक वगैरह भी पिक कर सकते हो और अपने रिटर्न्स वगैरह भी इंक्रीज कर सकते हो। विदाउट वेस्टिंग टाइम, इधर उधर की बातें ना करते हुए चलते हैं Nifty बैंक Nifty के एनालिसिस पर। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो तो यहाँ पे ब्रेकआउट स्टॉक डाला है, एनटीपीसी ग्रीन का जो आईपीओ आया है, जिंका लॉजिस्टिक्स का आईपीओ भी मैंने डाल दिया, एचडीबी का कोटा कैसे काम करेगा, स्विगी, ये वो सब डाला है। देखो ये वो वीडियो था more fall in Nifty market कहां तक गिरेगा, ये भी मैंने डाला था। फिर उसके बाद अगर आप ये देखोगे मैंने डाला था Nifty another attempt to close below और मल्टीपल इनसाइड बार पैटर्न बना हुआ है, if closes below चौबीस हजार पांच सौ पचास तो सीधा चौबीस हजार दो सौ और चौबीस हजार का लेवल आएगा। कब का है? बाईस अक्टूबर का है। फिर हम इसका back to back follow up लेते गए। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखो ये भी डाला कि भैया चौबीस हजार दो सौ का लेवल भी आ गया, अब चौबीस हजार की तरफ जा रहा है मार्केट। फिर उसके बाद जब चौबीस हजार का लेवल भी टच हो गया, तब जैसे जैसे मार्केट ट्रेंड करता है ना, देखो ट्रेंड is your friend, तो मार्केट अगर डाउन साइड में तो आप डाउन साइड के टारगेट ढूंढोगे। Now below चौबीस हजार, तेईस सात सौ, तेईस पांच सौ तक जाएगा। एंड have a look market exactly जो मैंने प्रेडिक्ट करा था, ये वो levels back to back back to back हम लोग बनाते गए और वहीं तक मार्केट आप देखोगे एग्जैक्टली ये फोर्थ लाइन को टच कर कर यहां पर हिट कर कर गया है। तो एक काम अब समझते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है, मार्केट और कहां तक गिर सकता है, ये सारी चीजें वगैरह हम लोग समझ लेते हैं। देखिए यहां पर मार्केट में Nifty में बहुत एक टाइनी सा गैप था, वो गैप भी इसने फिल ऑल्दो कर दिया है, राइट। अब जो नेक्स्ट सपोर्टिव जोन जो बन रहे हैं, छोटे-छोटे टारगेट्स वगैरह बन रहे हैं, जहां पर भाई पीयूष गोयल जी ने कहा कि भाई आरबीआई वालों को कि भैया रेट कट कर दो, लोगों को जरूरत है। तो जो आरबीआई गवर्नर उन्होंने कहा ठीक है मैं दिसंबर में सोचता हूं, बताता हूं, राइट। उसकी वजह से जो मैं नेक्स्ट टारगेट वगैरह देखना शुरू करूंगा कि भाई नेक्स्ट सपोर्ट कहां बन सकता है। तो देखो एक सपोर्टिव जोन यहां बन रही है, क्यों बन रही है, एक काम करते हैं जूम इन करते हैं और ये वाला स्ट्रक्चर हम लोग यहां से हटाते हैं। तो ये एक वो ऐसा लेवल था यहां पर, यहां अगर आप देखोगे तो यहां पर क्या हुआ, बैक टू बैक सबसे पहली बार क्रॉस नहीं कर पाया, फिर सपोर्ट बना, फिर सपोर्ट बना, फिर सपोर्ट बना। लेवल क्या है, 23,320, नोट कर लो 23,320, राइट। यहां पर एक रूम है सपोर्ट का Nifty का फाइंड करने का। इनफैक्ट अगर यहां पर भी मार्केट नहीं रुकता है तो जो नेक्स्ट डाउनसाइड लेवल जाएगा वो समवॉट अराउंड जाएगा यहां के आसपास। इनफैक्ट इसको थोड़ा सा और नीचे पुल करता हूं हल्का सा, तो वो यहां के आसपास जाएगा तेईस हजार fifty seven, two three zero five seven के आसपास। क्यों? FII back to back momentum में सेलिंग कर रहे हैं, back to back sell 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 करते ही जा रहे हैं। प्लस मार्केट के ये जो सेंटिमेंट हर्ट हुए, ये दो लेवल इजीली एक बारी को देखने को मिल सकते हैं। वीकली चार्ट पे Nifty क्या बोलती है, वीकली चार्ट की तरफ भी चलते हैं। Have a look at this. तो यहां पर इसने क्या करा, इनसाइड बार ब्रेकआउट तो दिया ही दिया, सबसे पहली चीज इनसाइड बार ब्रेकआउट तो दिया ही दिया, हेड एंड शोल्डर ब्रेकआउट भी दिया। तो हो सकता है ये जो एक स्ट्रक्चर बन रहा है मार्केट, ये स्ट्रक्चर पूरा करने के लिए 23,000 लेवल्स वगैरह की तरफ एक बारी को आ जाए। ये हो गए हमारे Nifty के एनालिसिस। प्लस जैसा मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप कहां से स्टॉक पिक कर सकते हो, प्लस अपने रिटर्न्स वगैरह को कैसे मैक्सिमाइज कर सकते हो, तो उसके लिए मैं रिकमेंड करता हूं यूनिवेस्ट का। तो बेसिकली यूनिवेस्ट क्या है, यूनिवेस्ट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सारे सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट वगैरह ही मिलेंगे। ये सारे कॉल्स आपके मोबाइल ऐप पर भी आते हैं, व्हाट्सएप पर भी आते हैं, टेलीग्राम पे भी आते हैं, proper real time entry and exit के साथ। तो एक काम करते हैं ना, इनके जो हमारे कुछ रीसेंट ट्रेड्स वगैरह बने हैं, कुछ रीसेंट ट्रेड्स देख लेते हैं कि इनके रीसेंट ट्रेड्स ने कैसी परफॉर्मेंस वगैरह दी है, वो समझते हैं जरा। तो ये बोलते हैं कि शॉर्ट टर्म में हमारी एक्यूरेसी है 92% के आसपास, that's amazing one. And, uh, यहां पर इन्होंने दिया था 5% का gains that too in just 3 days के आसपास। फिर उसके बाद ये 4% के गेन्स बने 21 दिनों में। फिर उसके बाद यहां पे 5% का गेन 0 डेज, यानी इंट्राडे में 5% के गेन्स वगैरह बन गए। कुछ मीडियम टर्म ट्रेड्स देखते हैं कि मीडियम टर्म ट्रेड्स वगैरह क्या बने थे इनके। कहते हैं मीडियम टर्म में हमारी एक्यूरेसी 84% के आसपास है, 10% के गेन्स बने 40 डेज के आसपास एक सवा महीने में। फिर उसके बाद 3% के गेन्स बने यहाँ पर, यहाँ पर 8% के गेन्स बने लॉन्ग टर्म भी देखते हैं। लॉन्ग टर्म क्या बोलते हैं कि भाई लॉन्ग टर्म में हमारे सारे ट्रेड हिट हुए, 100% एक्यूरेसी आई, यहाँ पे 10% के गेन्स मिले 4 डेज के आसपास, फिर उसके बाद 18%। अब ये तो हो गई इक्विटी की बात, जरा एफएनओ की तरफ भी नजर मार लेते हैं कि भाई ऑप्शंस वगैरह में इनका कैसा डेटा रहा। तो ऑप्शंस में कहते हैं कि भाई ऑप्शंस में हमारे 78% की एक्यूरेसी रही है। तो यहाँ पे ये लोग बोलते हैं कि 8% का रिटर्न्स मिला 0 डेज यानी कि इंट्राडे में, फिर उसके बाद यहाँ पर बोलते हैं कि 15% के रिटर्न्स यानी इंट्राडे में, फिर उसके बाद 6% के इंट्राडे यानी 0 डेज। मतलब देख रहे हो कि इंडेक्स ऑप्शंस भी देते हैं, स्टॉक ऑप्शंस भी देते हैं, इक्विटी भी देते हैं, intraday, short term, mid term. तो ये सारा कुछ ना आपको यहां पर इनके प्लेटफॉर्म वगैरह पे मिल जाएगा, that too all from SEBI registered analyst. अब आप सोच रहे होगे यार जब इतने अच्छे ट्रेड्स वगैरह दे रहे हैं तो, तो ये काफी महंगे प्लान्स वगैरह भी लेकर आए होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। इनके प्लान स्टार्ट होते हैं 183 रुपीस पर मंथ के हिसाब से। अगर मैं 183 रुपीस के हिसाब से भी देखूं, डिवाइड बाय 30, समवॉट अराउंड 6 रुपए के आसपास आता है, near by 6 rupees per day के हिसाब से पड़ता है, राइट। जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दूंगा। अगर आप मेरे लिंक से रजिस्टर करते हैं तो आपको 5 फ्री ट्रेड्स भी मिलने वाले हैं, 5 फ्री ट्रेड्स का ट्रायल मिलने वाला है। अभी जाइए, लिंक पे क्लिक कीजिए, लॉग इन कीजिए, साइन अप कीजिए and get a trial free. और आप देख सकते हैं कि यूनिवेस्ट के ट्रेड्स वगैरह कैसे आते हैं, इनकी एक्यूरेसी वगैरह किस तरीके से है। चलिए हम लोग वापस आएंगे अपने बैंक Nifty के एनालिसिस पे Nifty के बाद कि भैया बैंक Nifty ने क्या मोमेंटम किया, क्योंकि Nifty में तो ब्रेकडाउन आ चुका, राइट। बैंक Nifty अपने जो प्रीवियस सपोर्ट ये जोन है इसके आसपास कहीं अभी भी टिकी हुई है। ये वो लेवल है, देखो यहां पे समवॉट अराउंड एक जोन जो बन रहा है 49,644 के आसपास, ये वो सपोर्ट, राइट। यहां पर क्या हुआ, बैंक Nifty इस लेवल से चल रहा था, यहां पे टम्बल डाउन हो गया। ये वो दिन था जब सीपीआई डेटा आया था। फिर उसके बाद नेक्स्ट लेवल क्या बन रहा है 49,644 का। बट अगर बैंक Nifty यहां पे नहीं रुकता है तो हमें कहां जाना है या क्या लेवल नेक्स्ट बन रहा है वो भी जरा देखते हैं। काम करते हैं, चार्ट को कंप्रेस करते हैं और वीकली चार्ट की तरफ चलते हैं। वीकली चार्ट ना थोड़ा समराइज कर देता है। वीकली चार्ट में भी क्या हुआ, यहां पर मल्टीपल इनसाइड बार ब्रेकडाउन तो हुआ, बट नियर बाय एक सपोर्ट है, इसके बाद जो सपोर्टिव जोन दिखाई दे रहा है 49,000 कंप्लीटेड टू 49,000 के आसपास तो लेवल्स निकल कर आए 49,600, 49,000। बैंक Nifty में एक बारी को जो लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं, ये दो लेवल्स है अभी जो देखने को मिल सकते हैं। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट, अब चलते हैं मिड कैप और स्मॉल कैप की तरफ। मोस्ट अवेटेड रीजन, क्योंकि जो रिटेल वाले, इनफैक्ट मैं भी, हम लोग मिड कैप स्मॉल कैप की तरफ ज्यादा इन्वेस्ट वगैरह करते हैं, तो उसका चार्ट भी मैं लेकर आया हूं। स्टार्ट करेंगे स्मॉल कैप के साथ। इसने भी एक अपना प्रीवियस सपोर्ट जो था वो यहां पर तोड़ दिया। ये वो प्रीवियस सपोर्टिव जोन था जिसमें बार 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 यहां पे टिक रहा था, एक बार, दो बार, तीन बार। फाइनली इसने भी बीडी दिया, बीडी एज इन ब्रेकडाउन दिया। बट आपको याद है लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि यहां पर एक गैप अवेलेबल है। ये गैप का लेवल क्या है? 16,400, 16,300 के आसपास। अभी कहां ट्रेड कर रहा है? 17,600 के आसपास। तो क्या सीधा ऐसे आएगा? डेफिनेटली not. एक सपोर्टिव जोन तो हम लोग बीच में डेफिनेटली ढूंढेंगे। वो सपोर्टिव जोन कहां पर है? वो सपोर्टिव जोन यहां पर है, that is 17,140। लिख देता हूं 17,140, ये वो लेवल है जहां पर 1 2 3 4 5 ब्रेकआउट भी दिया था एक अच्छे खासे गैप लेवल्स के साथ। वीकली चार्ट का जब मैं स्ट्रक्चर बनाता हूं, ये देखो, जब हम लोग वीकली चार्ट के स्ट्रक्चर में जाते हैं तब एक अच्छी खासी रैली तो दिख रही है। क्या यहां पर एक ट्रेंड लाइन डाल के देखें? बिल्कुल डाल के देखेंगे। टेक्निकल एनालिस्ट है हम लोग, तो ट्रेंड लाइन डालना हमारा ईमान है, धर्म है। Let's have a look. Multiple points जब ज्वाइन किए तो यहां पे क्या पता चला, एक बार, दो, तीन, चार, और अब भी बिल्कुल पिन पॉइंट जंक्शन पे ही ट्रेंड लाइन पे बिल्कुल खड़ा हुआ है। बैक टू बैक मार्केट वहीं से बाउंस लेने का पूरा पूरा ट्राई कर रहा है। ये जोन जाता है तो जो हम लोगों ने अभी ये लाइन डाली थी 17,000 के आसपास, 17,000, 16,800 के आसपास, तब मार्केट उस जंक्शन की तरफ जाने वाला है। चलिए नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। अब आते हैं लास्ट मिड कैप की तरफ। जैसा स्मॉल कैप का चार्ट वैसा ही मिड कैप का चार्ट बिल्कुल कॉपी टू कॉपी हुआ। और अभी तक अगर आप देखोगे तो यहां से टॉप से 61,000 से 54,000 का लेवल आ चुका, that is more than, more than 10 से 12% के आसपास गिरावट आ चुकी। यहां पर भी एक गैप अवेलेबल है। इसका चार्ट का स्ट्रक्चर भी देखते हैं कि वीकली चार्ट का स्ट्रक्चर क्या बोल रहा है। हाँ वो लोग देखो, मार्केट पता है किस तरीके से बिहेव करता है। पहले आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा। लास्ट जो पेंडिंग रैली आई थी वो किस तरीके से आई। मार्केट ऊपर गया, थोड़ा सा पॉज लिया, फिर ऊपर गया, हल्का सा एक पुल बैक आया, फिर ऊपर गया, हल्का एक पुल बैक आया, ऊपर चला गया। अब इतनी एक बड़ी रैली का एक अच्छा खासा पुल बैक आ चुका, फिर उसके बाद ऊपर गया, एक हल्का खासा पुल बैक, फिर ऊपर गया, हल्का सा पुल बैक। तो ये इस ट्रेंड का पुल बैक था। फिर ऊपर गया, नीचे पुल बैक, ऊपर गया, नीचे पुल बैक, ये ऊपर गया, नीचे पुल बैक। अब मैं इसको यहां से यहां तक कनेक्ट करने का ट्राई करूंगा।
इसको ऐसा समझते हैं, यहां से यहां तक जो पुल बैक आया वो इस जोन का था, राइट। अब ये जो करंट पुल बैक आ रहा है वो इस पूरी रैली का है। ये जो रैली थी समवॉट अराउंड 30,000 से स्टार्ट हुई, जो 60,000 तक गई, that is almost double, right. Index ने ये जो मैसिव मूव दिया तो वापस से एक पुल बैक आना तो बनता था। इस बीच में हम लोग अच्छे stocks वगैरह एक्यूमुलेट वगैरह कर रहे हैं, जो मैं ऑलरेडी ट्विटर टेलीग्राम पे डाल रहा हूं, यूट्यूब पे भी डालते जा रहा हूं। यहां पर भी एक ट्रेंड लाइन डालते हैं। यहां की ट्रेंड लाइन क्या बोलती है, जब हम लोग यहां से ट्रेंड लाइन डाल रहे हैं तो ये भी बिल्कुल जंक्शन पे ही खड़ी हुई है। Let's have a quick look. एक बार, दो बार, तीन बार और करंटली फोर्थ टाइम पर यहां पर खड़ी हुई है। ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तब समझ जाओ कि भाई अब पैनिक सेलिंग आ रही है, अब जाके मोमेंटम इंक्रीज हुआ है सेलिंग का, और वो जो गैप था अब वो गैप फिल करने के लिए मार्केट उस तरफ जाने वाला है। ये थे हमारे Nifty, bank Nifty, mid cap, small cap चारों के एनालिसिस, और बैक टू बैक मैं अपडेट करता रहूंगा ट्विटर पे, टेलीग्राम पे, जिस जिस तरीके से Nifty मूव करेगी, जैसा पैटर्न्स वगैरह बनेंगे वो मैं डेफिनेटली अपडेट करता रहूंगा। बाकी जैसा मैंने आपको यूनिवेस्ट के बारे में बताया, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे रहा हूं, आप वहां जाके एक्सप्लोर कर सकते हैं। मेरे लिंक से साइन अप करेंगे तो आपको 5 फ्री ट्रेड्स का ट्रायल भी मिल जाएगा, जिनके प्लान सिर्फ वन एटी थ्री रुपीज से स्टार्ट होते हैं। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video. Lots of love.